दादी माँ के 22 घरेलू नुस्खे। समय निकालकर जरूर सुनिए, कदम कदम पर काम आएंगे। कान दर्द प्याज पीसकर उसका रस कपड़े से छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्द समाप्त हो जाता है। दांत दर्द हल्दी एवं सेंधा नमक महीन पीसकर उसे शुद्ध सरसों के तेल में मिलाकर सुबह शाम मंजन करने से दांतों का दर्द बंद हो जाता है। दांतों के सुराख कपूर को महीन पीसकर दांतों पर उंगली से लगाएं और उसे मलें। सुराखों को भली प्रकार साफ कर लें, फिर सुराखों के नीचे कपूर को कुछ समय तक दबाकर रखने से दांतों का दर्द निश्चित रूप से समाप्त हो जाता है। गिल्टी का दर्द प्याज पीसकर उसे गर्म कर लें, फिर उसमें गोमूत्र मिलाकर छोटी सी टिकरी बना लें। उसे कपड़े के सहारे गिल्टी पर बांधने से गिल्टी का दर्द एवं गिल्टी समाप्त हो जाती है। पेट के केंचुए एवं कीड़े एक बड़ा चम्मच सेम के पत्तों का रस एवं शहद संभाग मिलाकर प्रात, मध्यान्ह एवं सायं को पीने से केंचुए तथा कीड़े चार से पाँच दिन में मरकर बाहर निकल जाते हैं। छोटे बच्चों को उल्टी दस्त पके हुए अनार के फल का रस कुनकुना गर्म करके प्रात, मध्यान्ह एवं सायं को एक से एक चम्मच पिलाने से शिशुवमन अवश्य बंद हो जाता है। कब्ज दूर करने हेतु एक बड़े साइज का नींबू काटकर रात्रि भर ओस में पड़ा रहने दें, फिर प्रात काल एक गिलास चीनी के शरबत में उस नींबू को निचोड़कर तथा शरबत में नाम मात्र का काला नमक डालकर पीने से कब्ज निश्चित रूप से दूर हो जाता है। आग से जल जाने पर कच्चे आलू को पीसकर रस निकाल लें, फिर जले हुए स्थान पर उस रस को लगाने से आराम हो जाता है। इसके अतिरिक्त इमली की छाल जलाकर उसका महीन चूर्ण बना लें, उस चूर्ण को गोघृत में मिलाकर जले हुए स्थान पर लगाने से आराम हो जाता है। कान की फुंसी लहसुन को सरसों के तेल में पकाकर उस तेल को सुबह, दोपहर और शाम को कान में दो से दो बूंद डालने से कान के अंदर की फुंसी बह जाती है अथवा बैठ जाती है तथा दर्द समाप्त हो जाता है। कुकुर खांसी फिटकरी को तवे पर भून लें और उसे महीन पीस लें। तत्पश्चात तीन रत्ती फिटकरी के चूर्ण में संभाग चीनी मिलाकर सुबह, दोपहर और शाम को सेवन करने से कुकुर खांसी ठीक हो जाती है। पेशाब की जलन ताज़े करेले को महीन महीन काट लें, पुनः उसे हाथों से भली प्रकार मल दें। करेले का पानी स्टील या शीशे के पात्र में इकट्ठा करें। वही पानी 50 ग्राम की खुराक बनाकर तीन बार सुबह, दोपहर और शाम पीने से पेशाब की कड़क एवं जलन ठीक हो जाती है। फोड़े नीम की मुलायम पत्तियों को पीसकर गोघृत में उसे पकाकर कुछ गर्म रूप में फोड़े पर हल्के कपड़े के सहारे बांधने से भयंकर एवं पुराने तथा असाध्य फोड़े भी ठीक हो जाते हैं।
सिरदर्द, सौंठ को बहुत महीन पीसकर बकरी के शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचने से सभी प्रकार के सिरदर्द में आराम होता है। पेशाब में चीनी, शक्कर, जामुन की गुठली सुखाकर महीन पीस डालें और उसे महीन कपड़े से छान लें। अठन्नी भर प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम ताज़े जल के साथ लेने से पेशाब के साथ चीनी आनी बंद हो जाती है। इसके अतिरिक्त ताज़े करेले का रस दो तोला नित्य पीने से भी उक्त रोग में लाभ होता है। मस्तिष्क की कमजोरी, मेहंदी का बीज अठन्नी भर पीसकर शुद्ध शहद के साथ प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम सेवन करने से मस्तिष्क की कमजोरी दूर हो जाती है और स्मरण शक्ति ठीक होती है तथा सिरदर्द में भी आराम हो जाता है। अधकपारी का दर्द, तीन रत्ती कपूर तथा मल्यागिरी चंदन को गुलाब जल के साथ घिसकर गुलाब जल की मात्रा कुछ अधिक रहे, नाक के द्वारा खींचने से अधकपारी का दर्द अवश्य समाप्त हो जाता है। खूनी दस्त, दो तोला जामुन की गुठली को ताज़े पानी के साथ पीस छानकर चार से पाँच दिन सुबह एक गिलास पीने से खूनी दस्त बंद हो जाता है। इसमें चीनी या कोई अन्य पदार्थ नहीं मिलाना चाहिए। जुकाम, एक पाव गाय का दूध गर्म करके उसमें बारह दाना काली मिर्च एवं एक तोला मिश्री, इन दोनों को पीसकर दूध में मिलाकर सोते समय रात को पी लें। पाँच दिन में जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अथवा एक तोला मिश्री एवं आठ दाना काली मिर्च ताज़े पानी के साथ पीसकर गर्म करके चाय की तरह पिएं और पाँच दिन तक स्नान न करें। मंदाग्नि, अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके नींबू के रस में डालकर और नाम मात्र का सेंधा नमक मिलाकर शीशे के बर्तन में रख दें। पाँच से सात टुकड़े नित्य भोजन के साथ सेवन करें, मंदाग्नि दूर हो जाएगी। उदर विकार, अजवाइन, काली मिर्च एवं सेंधा नमक, इन तीनों को एक में ही मिलाकर चूर्ण बना लें। ये तीनों बराबर मात्रा में होने चाहिए। इस चूर्ण को प्रतिदिन नियमित रूप से रात को सोते समय गर्म जल के साथ सेवन करने से मात्रा अठन्नी भर सभी प्रकार के उदर रोग दूर हो जाते हैं। मोटापा दूर करना, एक नींबू का रस एक गिलास जल में प्रतिदिन खाली पेट पीने से मोटापा दूर हो जाता है। ऐसा तीन महीने तक निरंतर करना चाहिए। गर्मी एवं बरसात के दिनों में यह प्रयोग विशेष लाभदायक होता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।